Morphology of scorpions. Scorpions arachnids हैं और इनके बॉडी के दो मेजर पार्ट होते हैं। जो पहला पार्ट है उसको स्फेलोथोरिक्स कहते हैं। यहाँ पे ये स्फेलोथोरिक्स दिखाया गया है, ये वाला पार्ट, और उसके बाद यहाँ से यहाँ तक ये जो पोर्शन है इसको हम एब्डोमेन कहते हैं। अब जो स्फेलोथोरिक्स है, स्फेलोथोरिक्स के अगर हम देखें तो स्फेलोथोरिक्स के अंदर पेडिपेल्प मौजूद हैं, यहाँ पे ये चैलिसरा मौजूद है। उसके अलावा इसके अंदर फोर वॉकिंग लेग्स, फोर पेयर्स हैं वॉकिंग लेग्स के जो मौजूद हैं। उसके अलावा जो इसका एब्डोमेन है, इसके एब्डोमेन को हम फर्दर तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइड करते हैं, जिसको हम प्री एब्डोमेन, इसके बाद मिडल एब्डोमेन या पोस्ट एब्डोमेन का नाम देते हैं। और उसके साथ इसके लास्ट के ऊपर जो इसकी टेल है वहां पे स्टिंगर मौजूद है, जहां पे वैनम की प्रोडक्शन होती है और उसको प्रे की बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया जाता है। उसके बाद अगर हम स्कॉर्पियन की बॉडी की बात करें तो scorpion body is covered with cuticle, जो कि काइटन और टैन प्रोटीन से मिलकर बनी होती है। उसके बाद स्कॉर्पियन के साइज की अगर हम बात करें तो इसके साइज के अंदर काफी वेरिएशन है। ये 8.5 से लेके 23 मिलीमीटर तक हो सकते हैं। उसके बाद इनका जो ओपिस्थोसोमा है, ओपिस्थोसोमा एब्डोमेन को कहते हैं, जो स्फेलोथोरिक्स है उसको प्रोसोमा भी कहते हैं। ये फर्दर सब डिवाइडेड है, जिसको हम प्री एब्डोमेन कह सकते हैं या पोस्ट एब्डोमेन कह सकते हैं। उसके बाद इसमें ज्यादातर जो स्पीशीज है वो नॉक्टर्नल है। इसका मतलब ये है कि ये ज्यादातर रात के वक्त बाहर निकलते हैं अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए। उसके अलावा स्कॉर्पियन कैनाबलिस्टिक है। कैनाबलिस्टिक से क्या मुराद है? ये एक दूसरे को खा जाते हैं। अगर इनको हम एक साथ में रखें तो अगर ये भूखे हैं तो फिर ये अपनी खुराक के तौर पर अपने साथी को कंज्यूम कर सकते हैं। उसके बाद इनका जो लास्ट पार्ट है जो कि टेल है, यहां पे वेसिकल मौजूद है और उसके साथ स्ट्रिंगर मौजूद है और इसी पार्ट के अंदर यहाँ पे वैनम ग्लैंड भी मौजूद होता है। इनका जो स्ट्रिंगर है वो कर्व्ड स्ट्रक्चर है, इसके जरिए ये अपना वैनम इंजेक्ट करते हैं इंसेक्ट की बॉडी के अंदर। उसके अलावा इसके जो बॉडी के सेगमेंट्स हैं, इन सेगमेंट्स के ऊपर कील्स, सीटी और ब्रिसल्स मौजूद हैं। ये इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर्स हैं क्योंकि इन स्ट्रक्चर्स को टेक्सोनॉमिस्ट मुख्तलिफ स्पीशीज को एक दूसरे से सेपरेट करने के लिए इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये यूनिक स्ट्रक्चर्स हैं जो कि मुख्तलिफ स्पीशीज़ के अंदर मुख्तलिफ किस्म के होते हैं। इसी वजह से इनको इंपॉर्टेंट टैक्सोनॉमिक करैक्टर्स कंसिडर किया जाता है। उसके बाद अगर हम वेनम ग्लैंड की बात करें जो कि स्कॉर्पियन की टेल के अंदर मौजूद है, तो इसका जो लास्ट पार्ट है यहाँ पे वेनम ग्लैंड मौजूद है। इस वेनम ग्लैंड के अंदर वेनम की प्रोडक्शन होती है और ये वेनम बाद में स्टिंगर के अंदर आता है और स्टिंगर के जरिए ये इंसेक्ट की बॉडी के अंदर इंजेक्ट किया जाता है। और यहाँ पे हम देख सकते हैं कि यहाँ पे ये सेंसरी स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं, यहाँ पे सेंसरी हेयर्स भी मौजूद हैं। उसके अलावा इस स्लाइड के अंदर अगर हम देखें तो स्कॉर्पियन के डिफरेंट बॉडी पार्ट्स को दिखाया गया है। ये पेडिपेल्प, इसके साथ पेडिपेल्प का जो लास्ट पार्ट है यहाँ पे पिंसर्स मौजूद हैं जो कि एनिमल या इनका जो प्रे है उसको पकड़ने के काम आता है। उसके बाद इसका ये वाला जो रीजन है ये सेफेलोथोरेक्स कहलाता है। उसके बाद जो इसका ओपिस्थोसोमा या एब्डोमेन है उसको हम तीन हिस्सों में डिवाइड करते हैं, प्रोसोमा, ओपिस्थोसोमा और एक इसका लास्ट जो पार्ट है मेटासोमा। और ये जो डिफरेंट पार्ट्स हैं इसके अंदर जो सेगमेंट्स हैं इनकी तादाद वेरी करती है। लास्ट जो पोर्शन है वो टेल्सन कहलाता है जिसके अंदर वेनम ग्लैंड और स्टिंगर मौजूद है। अगर इस स्लाइड के अंदर हम देखें तो इस स्लाइड के अंदर यहाँ पे ये इसके कीला या पिंसर जिसकी मदद से ये प्रे को पकड़ता है उनको वाज़ेह तौर पर दिखाया गया है। ये स्कॉर्पियन की आइज हैं। उसके अलावा ये इसका सेफेलोथोरेक्स और उसके बाद इसके जो डिफरेंट ओपिस्थोसोमा के पार्ट्स हैं, मसलन ये जो प्रोसोमा, प्रोसोमा हम सेफेलोथोरेक्स को कहते हैं। उसके बाद ये जो इसका लास्ट वाला पोर्शन है इसको मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर डिवाइड किया जाता है। इसका जो मीजोसोमा है उसके अंदर सेवन सेगमेंट्स हैं, जबकि इसका जो मेटासोमा है उसके अंदर फाइव सेगमेंट्स मौजूद हैं। मसलन इसके जो टेल के सेगमेंट्स हैं ये वन टू थ्री फोर और फाइव, और उसके बाद इसका जो स्टिंगर मौजूद है जहां से ये वैनम इंजेक्ट करता है, और ये जो स्वॉलन पोर्शन होता है यहाँ पे इसका ग्लैंड मौजूद होता है, वैनम ग्लैंड, जिसके जरिए से ये वैनम प्रोड्यूस करता है। उसके अलावा इसकी ये जो लेग्स हैं, फोर पेयर्स ऑफ लेग्स जो कि फंक्शनल लेग्स हैं, जो कि वॉकिंग लेग्स हैं। उसके अलावा इसकी जो बॉडी है उसके ऊपर जो एक्सोस्केलेटन है वो काइटन और टेन प्रोटीन्स पर मुश्तमिल होता है।
और ये मुख्तलिफ़ किस्म के हैबिटेट्स के अंदर रह सकते हैं, जिसमें ज़्यादा जो प्रोमिनेंट हैबिटेट्स हैं जहाँ पे ये पाए जाते हैं वो डेजर्ट्स और हिली एरियाज यानी स्टोन्स के नीचे मौजूद होते हैं। उसके अलावा ये मडी एरियाज के अंदर भी मौजूद होते हैं। तो स्कॉर्पियंस इंपॉर्टेंट अरेक्निड्स हैं। इनकी जो बॉडी है उसके दो इंपॉर्टेंट पार्ट हैं, सेफेलोथोरेक्स और एब्डोमेन। इसका जो एब्डोमेन है उसको फर्दर हम मुख्तलिफ कैटेगरीज के अंदर डिवाइड करते हैं। इनकी जो टेल है वो सेगमेंटेड है जिसके अंदर फाइव सेगमेंट्स होते हैं। उसका जो लास्ट पार्ट है वहां इनका टेल्सन और स्ट्रिंगर मौजूद है, वहीं पे वैनम ग्लैंड मौजूद होता है जिससे वैनम की प्रोडक्शन करते हैं। उसके अलावा four pairs of functional eyes इनके अंदर मौजूद हैं और ये अपने प्रे को कैप्चर करने के लिए अपने जो पेंसर्स क्ला हैं उनका इस्तेमाल करते हैं या फिर अपने वैनम के जरिए प्रे को इमोबिलाइज करते हैं और फिर उसको अपनी फूड बनाते हैं।